हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है फिर से हमारे अपने YouTube channel total study classes में। सो गाइस, कैसे हो आप लोग? I hope आप लोग अच्छे होंगे। तो आज का जो वीडियो होने वाला है बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाला है, क्योंकि जो कैंडिडेट अभी फिज़िकल के लिए जाने वाले उनके लिए ये जानना बहुत ज़रूरी है कि फ़िज़िकल में आखिर एग्ज़ाम होता कैसे, वहाँ किसको के कौन से ऐसे कौन से कैंडिडेट है जिनको सेलेक्ट किया जाएगा। तो I hope so आप लोग मेरे चैनल में न्यू है गाइस, तो एक रिक्वेस्ट है सब्सक्राइब करके जाए, लाइक कर दीजिए एंड शेयर कर दीजिए। सो गाइस स्टार्ट करते हैं। SSC GD physical test admit card कब आएगा एंड कब से शुरू होगा फिजिकल डेट जारी, पीटी एंड पीएचटी में क्या क्या होगा। तो हम लोग जानते हैं SST SSC GD physical test इस सभी कैंडिडेट को मिलेगा फिजिकल टेस्ट देने का मौका। यहाँ देखिए फिजिकल टेस्ट की पूरी जानकारी। तो guys SSC GD physical test details. कर्मचारी चयन आयोग ने शनिवार को अपनी आधिकारिक वेबसाइट पर SSC GD कांस्टेबल परिणाम 2021 घोषित किया है, जिनमें से two lakh eighty five thousand two hundred one candidate को सेलेक्ट किया गया है और अब उन्हें फिजिकल के लिए बुलाया जाएगा। तो जो कैंडिडेट होंगे वो जिनमें से thirty one thirty one thousand six hundred fifty seven female candidate है and two lakh fifty three thousand five hundred forty four female candidate है। तो आप लोग जो मेल कैंडिडेट है वो बहुत कम है, सॉरी फीमेल कैंडिडेट बहुत कम है और मेल कैंडिडेट है वो बहुत ज़्यादा है। तो मेल कैंडिडेट के लिए ये तो और भी ज़्यादा इम्पॉर्टेंट टॉपिक होने वाली है। सो गाइस सीबीएसई में प्रदर्शन के आधार पर कैंडिडेट का आयोग द्वारा पीटी पीएचटी के लिए शॉर्टलिस्ट किया गया है और जो मेडिकल एग्ज़ाम के लिए शारीरिक मानव परीक्षण पीटी सीपीएफ द्वारा अंतिम रूप दिए गए हैं, विभिन्न केंद्रों पर आयोजित किए जाएंगे। यदि कैंडिडेट शारीरिक और चिकित्साएँ रूप से फिट नहीं है तो वह इस टेस्ट में क्वालिफाई नहीं कर पाएंगे और अगर ऐसा होता है तो उसे इस भर्ती प्रक्रिया से हाथ धोना पड़ेगा। तो गाइस आप लोग जो मेल कैंडिडेट या, या फिर फीमेल कैंडिडेट में एक के लिए वीडियो नहीं बना रही हूँ, जो भी कैंडिडेट हो, अगर आप अभी से बीमार हो या फिर आपका कोई फिज़िकल मेडिकल टेस्ट चल रहा है तो आप जल्दी से जल्दी उसे कंप्लीट करो, ठीक करो, या फिर आपका हाथ या पैर फ्रैक्चर है तो आप अभी जल्दी से जल्दी ठीक करो, अभी टाइम है, क्योंकि अगर वो वहाँ बुला लिया जाएगा ऐसे में तो आपको वहाँ से निकाल दिया जाएगा। तो आपका इतना सारा मेहनत जो किए हो वो बेकार जाने वाला है। तो आप लोग थोड़ा सा मेहनत करो और ज़्यादा और आप लोग का सिलेक्शन हो जाएगा। पीटी पीएचटी में शॉर्ट लिस्ट के लिए एनसीसी परिणाम धारकों को बोनस अंक जोड़ जोड़े बिना कट ऑफ अंक आधारित उम्मीदवार के लिए थर्टी परसेंट होगा, जबकि ईडब्ल्यूएस और ओबीसी कैंडिडेट के लिए यह ट्वेंटी फाइव परसेंट और एसटी एससी और ओबीसी कैंडिडेट के लिए ट्वेंटी परसेंट होंगे। एसएससी ने कहा है कि जो एनसीसी कैंडिडेट है उनके लिए थर्टी परसेंट छूट मिलने वाली है। तो आप सर्टिफिकेट ए या बी या सी कोई भी कर चुके हैं तो आप वहाँ पे ले जा सकते हो, वहाँ आपको इससे एक्स्ट्रा मार्क्स मिल सकता है। Then SSC GD physical test details highlight यहाँ पे आपको दिख रहा है। जो SSC GD का एग्ज़ाम हुआ था वो दिसंबर में हुआ था और SSC GD cut off result list की जो डेट आई थी वो जनवरी में आई थी और SSC GD का रिज़ल्ट तारीख ट्वेंटी फाइव मार्च 2022 को आई थी और SSC GD physical test अभी नहीं आई है। तो आप लोग नहीं आई है जब तक आप लोग आज प्रिपरेशन कीजिए, जब आ जाएगी तो आप जाके अच्छे से एग्ज़ाम दे पाओगे। चिकित्सा जांच में क्या-क्या वहाँ पे कैंडिडेट से पूछा जाता है, then physical test में कैंडिडेट से वहाँ पे क्या-क्या पूछा जाता है, तो हम लोग यहाँ पे बात करते हैं। उम्मीदवारों को निरीक्षण में जिन सिद्धांतों पर ध्यान दिया जाना है इस वे इस प्रकार है कि कैंडिडेट पर्याप्त रूप से बुद्धिमान हो, मीन्स वो हल्का तेज हो, माइंड से वो फुर्तीला हो। Then second, उसका असर अच्छा है और कान नाक के रोग का कोई लक्षण नहीं हो। गाइस समझ रहे हो क्या मैं बोल रही हूँ? Then third है इसमें लिखा हुआ, then third बोला गया वहाँ पे किसी भी आँख से उसकी दृष्टि आवश्यक मानव तक उसकी आँखों उज्जवल स्पष्ट और बिना किसी स्पष्ट भेंगापन, निस्टागमस या अन्य अन्य सामान्य के साथ हो। Then second आपका है नेत्र गोलक की गति सभी दिशाओं में पूर्व और मूर्ति होनी चाहिए। Then third है आपका उनका भाषा बिना बाधे के हैं और उसे ग्रंथियों को में कोई सूजन नहीं होना चाहिए। उसकी छाती अच्छी तरह से बनी है और उसका दिल और फेफड़े स्वस्थ होना चाहिए। उसके अंग अच्छी तरह से बने और पूरी तरह से विकसित होनी चाहिए। Then second इसमें है सभी जोड़ों की स्वतंत्र और सही क्रिया होनी चाहिए। यदि कोई आवेदन पीईटी के समय किसी भी ऊर्जा वना दवा के प्रभाव में पाया जाता है तो उसे कैंडिडेट को क्वालिफाई नहीं किया जाएगा। Then second है, उसके पैर और पैर की उंगलियों अच्छी तरह से बनी हो। Then second है, उसकी कोई भी जन्मजात विकृति या दोष नहीं हो। कुशल और कुशल चबाने के लिए उसके पास प्राप्त संख्या से ध्वनि दांत हो। Then second है, उसके जनन मूत्र पथ का कोई रोग नहीं हो। Then उम्मीदवार के घुटने समाप्त और वेरिकाज नस या आँखों में भेंगापन नहीं होना चाहिए। सो गाइस, इतने सारे ऑप्शन हैं आपके पास। कोई भी किसी भी तरह से आपको कोई वहाँ पे बीमारी नहीं होना चाहिए, नहीं तो आपको वहाँ से निकाल दिया जाएगा। क्योंकि यहाँ पे मैं बता दी, यहाँ पे इतने सारे वहाँ पे मांगे जा रहे हैं आपका फिजिकल में, तो आप अभी से प्रिपरेशन नहीं करोगे तो गाइस पक्का वहाँ आपका सिलेक्शन नहीं होगा। तो अभी से अपना बॉडी पे और जो फिजिकल के लिए वहाँ पे बोला गया है क्या क्या, जैसे रिटन एग्ज़ाम के लिए प्रिपरेशन किए थे वैसे ही फिजिकल के लिए प्रिपरेशन कीजिए। शारीरिक मानव परीक्षण पीटी, तो यहाँ पे बताया जा रहा है कि हाइट कितना आपका लिया जाएगा वहाँ पे। Then height ऊंचाई, तो जो केवल सामान्य अन्य पिछले वर्ग जो जनरल ओबीसी कैंडिडेट है उनके लिए जो हाइट होगी वो 170 होगी और उनका चेस्ट का हाइट और चेस्ट की जो होगी वो होगी वन सॉरी एटी वन होगी। Then जो S S S C candidate के लिए है उनके लिए 170 हाइट और उनके लिए चेस्ट 81 सेम होगी। और जो एस टी कैंडिडेट के लिए उनका थोड़ा सा छूट दिया जाता है फाइव परसेंट का, तो उनका 165 होगा और चेस्ट 176 होगा। Then आगे हम लोग बात करते हैं जो कैंडिडेट का हाइट ऊंचाई होगी वो होगी कि जनरल और ओबीसी के लिए 157, एस एससी के लिए 155 और एसटी के लिए 155। Then दौड़ का जो होगा पुरुषों के लिए SSC GD रेस, तो दौड़ जो वहाँ पे होगा वो होगा पुरुष जो फीमेल कैंडिडेट के लिए है वो वो सिक्स मीटर होगा और दौड़ सिक्स मीटर होगा। Then लंबाई छलांग फोर्टी फीट होगा और ऊंचाई छलांग थर्ट थ्री थ्री नाइन फीट होगा। देन जो थर्टी थर्टी वन से फोर्टी वर्ष के उम्र के आयु से, से उनका होगा सेवन मीटर और जो लंबाई फीट होगी वो तेरह फीट होगी और ऊँची छलांग थ्री पॉइंट सिक्स होगी। जो चालीस साल से उम्र के हैं उन्हें एट मीटर दौड़ होगी, ट्वेल्व ट्वेल्व फीट उनकी लंबाई होगी, देन थ्री पॉइंट थ्री उनका ऊँचा छलांग होगा। देन जो फीमेल कैंडिडेट के लिए है उनके लिए थोड़ा सा टफ नहीं है क्योंकि उनका थोड़ा कम है। तो जो थर्टी वन साल तक की है वो उनकी दौड़ one sixty metre means eight metre होगी और जो लंबाई होगी वो टेन फीट होगी, ऊँचा ऊँचा छलांग थ्री थ्री मीटर होगा, थ्री फीट होगी। और थर्टी वन से थर्टी फाइव वर्ष के बीच में नाइन मीटर दौड़, नाइन मीटर लंबाई एंड टू पॉइंट नाइन उनकी छलांग होगी। देन गाइस आज के लिए इतना ही। आई होप सो आप लोग को वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए गाइस, लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए। अगर आपको हाइट और वेट जानना है तो आप लोग मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन प्रेस पक्का कीजिए, तभी ये वीडियो आप तक पहुंच पाएगी। सो गाइस मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू सो मच।